Hello guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम Myth Criticism, Mythology Criticism या Archetypal Criticism को डिस्कस करने वाले हैं। तीनों घुमा फिरा के एक ही चीज़ें हैं, इसीलिए स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होती है। हम इसे इजी वे में समझने की पूरी कोशिश करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझेंगे कि मिथ क्या है, माइथोलॉजी क्या है, आर्किटाइप्स क्या है, लिटरेरी थ्योरी क्या है और लिटरेरी क्रिटिसिज्म क्या है। गाइस, मिथ बहुत पुराने टाइम से चले आ रहे हैं। वो कहानी जो बहुत पुरानी टाइम से चली आ रही है, लेकिन हम नहीं जानते कि ये कहानी सही है या नहीं, सच है या नहीं। लोग इस कहानी पर विश्वास करते हैं, ये कहानी हमारे कल्चर में भी फॉलो होती है, लेकिन हम इसे ना प्रूफ नहीं कर सकते। तो गाइस, ऐसी कहानी जो बहुत पुराने टाइम से चली आ रही हो, लोग उस पर विश्वास रखते हों, लेकिन उसके पीछे का लॉजिक हमें नहीं पता और ना ही हम उसे प्रूफ कर सकते हैं, तो ऐसी स्टोरी को मिथ कहते हैं। देखिए गाइस, पुराने टाइम में साइंटिफिक चीज़ें उतनी नहीं थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो सोसाइटी में या नेचर में कुछ भी होता था तो उसके पीछे एक कहानी बना दी जाती थी। एग्जाम्पल से समझते हैं, ग्रीस में जब भूकंप आता था तो लोग ये मानते थे कि एक गॉड है, गॉड पोसाइडन, वो गुस्सा हो गए हैं और गुस्से में उन्होंने ज़मीन पर हिट कर दिया और इसीलिए भूकंप आया है। तो इस तरह सोसाइटी में या नेचर में होने वाली हर चीज़ के पीछे एक स्टोरी बना दी गई और उसे फॉलो किया जाता है, लेकिन हम इसे प्रूफ नहीं कर सकते कि ये बात सही है या गलत है। तो यही है मिथ। हर कल्चर में, हर कंट्री में अपने अलग-अलग मिथ्स होते हैं। इंडिया में भी कई सारे मिथ्स हैं जो आपने हंड्रेड परसेंट सुने ही होंगे। अरे बिल्ली ने रास्ता काट दिया, अब क्या होगा? अरे वाह, लेफ्ट हथेली में खुजली हो रही है, अब तो पैसे ही पैसे आएंगे। तो यही है मिथ। मिथ्स का जो कलेक्शन होता है उसे माइथोलॉजी कहते हैं। जो सबसे ज़्यादा फेमस माइथोलॉजी है वो है ग्रीक माइथोलॉजी, रोमन माइथोलॉजी और नॉर्स माइथोलॉजी। अब ऐसे बहुत सारे वर्क्स हैं और बहुत सारी फिल्म्स हैं जिसमें मिथ्स को दिखाया गया है जो मिथ्स पर बेस्ड हैं, जैसे होमर की the Iliad and the Odyssey, no second Troy जिसे लिखा है विलियम बटलर यीट्स ने, टी एस इलियट की द वेस्टलैंड, जॉन मिल्टन की पैराडाइज लॉस्ट। इन सभी वर्क्स में मिथ्स के एलिमेंट को यूज़ किया गया है। कुछ फिल्म्स भी हैं जिसमें मिथ्स दिखाए गए हैं, जैसे कि Troy, Disney films Hercules. Indian mythology में हमारा रामायण आ जाता है, महाभारत आ जाता है। तो ये होता है मिथ और माइथोलॉजी। मिथ ऐसी स्टोरी होती है जो बहुत पुराने टाइम से चली आ रही हो और हमारे कल्चर में ये स्टोरी फॉलो होती हो, लेकिन हम इसे प्रूफ नहीं कर सकते। तो ये है मिथ। मिथ के कलेक्शंस को माइथोलॉजी कहते हैं। अब समझते हैं आर्किटाइप्स क्या होते हैं। ऐसी चीज़ें, ऐसा बिहेवियर या ऐसा सिंबल जो पूरी दुनिया में कॉमन हो, दुनिया भर के लोग उन कॉमन चीज़ों को सदियों से फॉलो करते आ रहे हों, तो उसे ही आर्किटाइप कहते हैं। नहीं समझ आया ना? एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे देखिए, marriage, religion, death, education etcetera, ये चीज़ें हर सोसाइटी में पाई जाती हैं, हर कंट्री में पाई जाती हैं। तो ऐसी चीज़ें जो हर कंट्री में, पूरी दुनिया में कॉमन होती हैं, उन्हें आर्किटाइप्स कहते हैं।
अब ऐसा तो नहीं है ना कि शादी सिर्फ इंडिया में ही होती है। तो वो बिहेवियर, वो पैटर्न जो पूरी दुनिया में फॉलो होता हो, कॉमन हो, उसे ही आर्किटाइप कहते हैं। लिटरेचर में भी आर्किटाइप्स होते हैं। मोस्ट कॉमनली ट्वेल्व आर्किटाइप्स आपको हर कंट्री के लिटरेचर में मिलेंगे ही मिलेंगे। और वो ट्वेल्व आर्किटाइप्स है इनोसेंट, एक बंदा होगा जो मासूम होगा, ईमानदार होगा। हीरो, वो जो कहानी का मेन कैरेक्टर होगा, उसके अंदर स्ट्रेंथ होंगी, पावर्स होंगी। एवरी मैन, ये वाला आर्किटाइप बहुत ही सिंपल होता है, उसे लग्जरीज बिल्कुल भी पसंद नहीं होती हैं। क्रिएटर, ये कैरेक्टर बहुत ही क्रिएटिव होगा, जिसके अंदर बहुत सारे आइडियाज़ होंगे और वो अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस करता है। ये वाला कैरेक्टर बहुत सारे इनोवेशंस करता है। नेक्स्ट है लवर, एक कैरेक्टर होगा जो प्रेमी होगा। नेक्स्ट है सेज। सेज वो कैरेक्टर होगा जो सच की खोज करेगा। सेज के अंदर हमारे फिलोसफर, एकेडमिक और टीचर आते हैं। नेक्स्ट है रूलर, जो सोसाइटी को रूल करता है वो रूलर होता है। सोसाइटी पर हुकूमत चलाता है वो होता है रूलर। रूलर कोई किंग या क्वीन भी हो सकती है या फिर कोई नेता भी हो सकता है। नेक्स्ट है जेस्टर। जेस्टर वो कैरेक्टर होता है जो अपनी लाइफ को बहुत ही अच्छे से एंजॉय करता है, जो लोगों को अपने जोक से हंसाने की कोशिश करता है। नेक्स्ट है एक्सप्लोरर। एक्सप्लोरर नई चीज़ों को एक्सपीरियंस करना चाहता है और अपने आप को हर चीज़ से फ्री रखता है, बाउंडेशन से फ्री रखता है। ये कैरेक्टर बहुत ही एडवेंचरस होता है, घूमने फिरने वाला होता है। नेक्स्ट है केयर गिवर। केयर गिवर वो होता है जो केयर देने वाला होता है, जो अपने से ज़्यादा दूसरों की परवाह करता है। नेक्स्ट है रेबल। रेबल वो होता है जो कि चली आ रही चीज़ों पर सवाल उठाता है और रिवॉल्यूशन यानी कि क्रांति लाना चाहता है, चेंजेस लाना चाहता है सोसाइटी में। नेक्स्ट है मैजिशियन। मैजिशियन कुछ स्पेशल करना चाहता है, सपनों को रियलिटी में बदलना चाहता है। तो ये ट्वेल्व आर्किटाइप्स हैं जो कि मैंने नहीं बल्कि कार्ल जंग ने बताए थे अपनी book the archetypes and the collective unconscious में। ये बुक 1959 में पब्लिश हुई थी। कार्ल जंग एक स्विस साइकाइट्रिस्ट थे। ये आर्किटाइप्स आपको दुनिया भर के हर जगह के लिटरेचर में मिल जाएंगे। भैया हीरो नहीं होगा तो कहानी कैसे बनेगी, कहानी में लवर नहीं होगा तो इंटरेस्ट कैसे आएगा। तो ये जो आर्किटाइप्स है वो दुनिया भर के हर जगह के लिटरेचर में कॉमन है। तो ये हैं आर्किटाइप्स। अब समझते हैं कि लिटरेरी थ्योरी क्या है। बड़े-बड़े लिटरेरी स्कॉलर्स ने अपनी अपनी थ्योरीज दी हैं और उन लिटरेरी थ्योरीज में स्कॉलर्स ने अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया है, अपना अपना नज़रिया बताया है कि लिटरेरी वर्क को कैसे पढ़ना चाहिए। एक लिटरेरी वर्क को पढ़ते वक्त हमें किन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए वो हमें लिटरेरी स्कॉलर्स ने अपनी लिटरेरी थ्योरीज में बताया है। एग्जाम्पल से समझते हैं। हमारे पास एक थ्योरी है फेमिनिस्ट थ्योरी। फेमिनिस्ट थ्योरी में फीमेल्स को इम्पोर्टेंस दी जाती है, वुमेन राइट्स पर फोकस किया जाता है, जेंडर इक्वालिटी पर फोकस किया जाता है।
हम फेमिनिस्ट थ्योरी के बेसिस पर एक लिटरेचर की वर्क को पढ़ रहे हैं और उस पर्टिकुलर लिटरेरी वर्क पर हमने फेमिनिस्ट थ्योरी अप्लाई करी है। तो उस लिटरेरी वर्क को पढ़ते वक्त हमारा नज़रिया, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू फेमिनिस्ट होगा। हम देखेंगे कि उस वर्क में फ़ीमेल को कितनी इंपॉर्टेंस मिली है, फ़ीमेल की क्या कंडीशन है। तो फीमेल से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी हम उसी पर फोकस करेंगे, क्योंकि हमने जिस थ्योरी को अप्लाई किया है वो है फेमिनिस्ट थ्योरी और हम इसी थ्योरी के बेसिस पर लिटरेरी वर्क को पढ़ रहे हैं। इसी थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लिटरेचर की वर्क को पढ़ रहे हैं। तो लिटरेरी थ्योरी का सिंपल सा मतलब ये है कि लिटरेरी स्कॉलर्स हैं, उन्होंने अपनी अपनी थ्योरीज दे दी हैं और कहा है कि भाई आप इस पर्टिकुलर थ्योरी के अकॉर्डिंग लिटरेचर को पढ़ो, इस थ्योरी के नज़रिए से आप लिटरेचर को पढ़ो तो आप एक डिफरेंट तरह से उस वर्क को पढ़ पाओगे, आपको डिफरेंट चीज़ें मिलेंगी। तो यही है लिटरेरी थ्योरी। अब लिटरेरी क्रिटिसिज्म क्या है? क्रिटिसिज्म का मतलब है किसी भी चीज़ को लेकर अपना ओपिनियन बताना, अपनी राय बताना और उस पर्टिकुलर चीज़ का पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट दोनों बताना क्रिटिसिज्म कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल, एक न्यू रेस्टोरेंट खुला और आप उस रेस्टोरेंट में गए, आपने ऑब्जर्व किया, आपने देखा कि रेस्टोरेंट में बहुत हाइजीन है, बहुत साफ़ सफाई है, फूड भी बहुत डिलीशियस है और वो भी कम प्राइस में। लेकिन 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 वहाँ का स्टाफ बहुत रूड है, बिल्कुल भी अच्छे से बात नहीं कर रहे थे। तो आपने पॉजिटिव चीज़ें भी देखी कि हाँ हाइजीनिक है, फूड डिलीशियस है, और नेगेटिव पॉइंट भी देखा कि स्टाफ रूड है। तो जब आप अपने किसी फ्रेंड को उस पर्टिकुलर रेस्टोरेंट पर ओपिनियन बताओगे, उसके पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट को बताओगे, तो वो कहलाता है क्रिटिसिज्म। गाइस, लिटरेरी क्रिटिसिज्म वो होता है जब आप किसी लिटरेरी वर्क पर अपना क्रिटिसिज्म देते हो। किसी लिटरेरी वर्क को पढ़कर आप उसके पॉजिटिव पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट्स को बताकर अपना ओपिनियन देते हो तो उसे ही लिटरेरी क्रिटिसिज्म कहते हैं। अब हमें और आपको लिटरेचर की इतनी नॉलेज तो नहीं है कि हम लोग लिटरेरी वर्क्स पर अपना क्रिटिसिज्म दे सकें, तो हमारी हेल्प करने के लिए बनी है लिटरेरी थ्योरीज। किसी पर्टिकुलर वर्क पर जब हम लिटरेरी थ्योरी को अप्लाई करेंगे और उस लिटरेरी थ्योरी के अकॉर्डिंग हम लिटरेरी के वर्क को पढ़ेंगे और ऐसा करने के बाद हम जब उस लिटरेरी वर्क पर अपना क्रिटिसिज्म देंगे तो वो कहलाता है लिटरेरी क्रिटिसिज्म। अब लिटरेरी क्रिटिसिज्म भी कई तरह के होते हैं, उन्हीं में से है एक archetypal criticism. Archetypal criticism और myth Criticism ये एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। इसमें होता ये है कि हम एक लिटरेरी वर्क लेते हैं और उस लिटरेरी वर्क में देखते हैं कि कहाँ कहाँ आर्किटाइप्स का यूज़ किया गया है वर्क में, और हम उस वर्क में आर्किटाइप्स की स्टडी करते हैं। Archetypal criticism में हम लिटरेरी वर्क्स के अंदर आर्किटाइप्स और मिथ्स को ढूंढते हैं, क्योंकि मिथ्स भी एक तरह का आर्किटाइप है जो कि सदियों से चला आ रहा है और कल्चर में कॉमन है। तो Archetypal criticism में वर्क के अंदर आर्किटाइप्स और मिथ्स को ढूंढा जाता है। जहाँ पर लिटरेरी वर्क में सिर्फ मिथ्स को ढूंढा जाए और उस पर क्रिटिसिज्म दिया जाए, अपना ओपिनियन दिया जाए, तो उसे Myth Criticism कहते हैं। ऐसी बहुत सारी बुक्स हैं जिसके अंदर आर्किटाइप्स और मिथ्स के कॉन्सेप्ट दिए गए हैं।
जैसे सर जेम्स फ्रेजर की बुक है द गोल्डन बाउ, जो कि 1890 में पब्लिश हुई थी। इस बुक में रिलीजन और मिथ के बारे में बताया गया है कि रिलीजन के अंदर कौन-कौन से मिथ आते हैं। एक और बुक है मॉड बॉटकिन की आर्किटाइपल पैटर्न्स इन पोइट्री। ये बुक 1934 में पब्लिश हुई थी। इस बुक के अंदर बताया गया है कि पोइट्री में कौन-कौन से आर्किटाइप्स होते हैं। एक और क्रिटिक थे नॉर्थ्रॉप फ्राई, उनकी एक बुक है एनाटॉमी ऑफ क्रिटिसिज्म, जो कि 1957 में पब्लिश हुई थी। इस बुक में नॉर्थ्रॉप फ्राई ने आर्किटाइप्स के बारे में बताया है। नॉर्थ्रॉप फ्राई कहते हैं कुछ कुछ आर्किटाइप्स ऐसे होते हैं जिसमें इमोशंस वेदर से जुड़े होते हैं, मौसम से जुड़े होते हैं। नॉर्थ्रॉप फ्राई कहते हैं कि लिटरेचर टू टाइप्स के होते हैं, comic literature and tragic literature. Comic literature में कॉमेडी और रोमांस आता है और ट्रैजिक लिटरेचर में ट्रेजेडी और सटायर होता है। नॉर्थ्रॉप फ्राई का कहना है कि रोमांस वाले लिटरेचर में हमेशा समर सीजन को दिखाया जाता है, फ्लावर्स होते हैं, गार्डन होता है, कैरेक्टर्स हैप्पी होते हैं। और रोमांस में जो एनिमल्स दिखाए जाते हैं वो पिकॉक होते हैं, शीप होंगी। जाहिर सी बात है रोमांस वाले लिटरेचर में कैरेक्टर हैप्पी होते हैं, तो इसीलिए सीन में खूबसूरती दिखाई जाती है, फ्लावर्स होते हैं, गार्डन होता है, समर सीजन होता है। सेम उसी तरह कॉमेडी वाले लिटरेचर में स्प्रिंग सीजन दिखाया जाता है, कॉमेडी में कैरेक्टर्स हैप्पी होते हैं और लेक का सीन दिखाया जाता है। लेकिन सटायर में विंटर सीजन दिखाया जाता है। सटायर में खतरनाक एनिमल्स होंगे जैसे कि लायन। गाइस, सटायर एक ऐसी राइटिंग होती है जिसमें किसी इंसान का या सोसाइटी की बुरी चीज़ों का मजाक उड़ाया जाता है, तो ये थोड़ी खतरनाक टाइप की राइटिंग होती है, इसीलिए इसमें विंटर सीजन और वाइल्ड एनिमल्स होते हैं। और ट्रेजेडी में सैड इवेंट्स होते हैं, इसीलिए पतझड़ यानी कि ऑटम सीजन दिखाया जाता है। इसमें फॉरेस्ट दिखाए जाएंगे, डेजर्ट दिखाया जाएगा और तूफान या बाढ़ आती हुई दिखाई जाएगी। तो आपने देखा कि किस तरह से इमोशंस के साथ वेदर जुड़े हुए हैं, ऐसा नॉर्थ्रॉप फ्राई कहते हैं। नॉर्थ्रॉप फ्राई ने 5 कंपोनेंट्स ऑफ लिटरेचर भी बताए हैं, human, animal, vegetation, mineral and water. Carl Jung ने भी एक कॉन्सेप्ट दिया है कलेक्टिव अनकॉन्शियस का। हर कल्चर में आर्किटाइप्स होते हैं और उन आर्किटाइप्स को कल्चर के सारे लोग फॉलो करते हैं। जैसे कि हिंदूज़ को रामायण पढ़कर, महाभारत पढ़कर, मंदिर में पूजा करके सुकून मिलता है। हिंदू लोगों को ज़्यादातर भगवा रंग पसंद होता है। मुस्लिम लोगों को नमाज़ पढ़ने से सुकून मिलता है। खजूर बहुत पसंद होते हैं, ग्रीन कलर पसंद होता है। तो ये जो चीज़ें होती हैं, ये कलेक्टिव चीज़ें जो होती हैं वो हमारे दिमाग में स्टोर हो जाती हैं, हम उसी के अकॉर्डिंग बिहेव करते हैं। ये कलेक्टिव चीज़ें हमारे अनकॉन्शियस माइंड में स्टोर हो जाती हैं। अनकॉन्शियस माइंड दिमाग का वो हिस्सा होता है जहाँ पर हमारी कुछ हैबिट्स या बिहेवियर जाकर स्टोर हो जाते हैं, लेकिन हम इस चीज़ से अवेयर नहीं होते हैं। तो ये जो कलेक्टिव चीज़ें होती हैं, बिहेवियर होता है, ये हमारे अनकॉन्शियस माइंड में जाकर स्टोर हो जाता है और इसी को कलेक्टिव अनकॉन्शियस कहते हैं। तो गाइज़ ये था Myth Criticism, Mythology Criticism या archetypal criticism. Hopefully guys video helpful होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। THANKS FOR WATCHING.